हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे स्पास्मोनिल ड्रॉप के बारे में। यह जो ड्रॉप है खास तौर पर छोटे बच्चों के लिए बनाई गई है, यानी कि जो इन्फेंट्स होते हैं, नवजात शिशु और साथ में जो बच्चे होते हैं उनमें इस ड्रॉप का उपयोग किया जाता है। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आखिरकार कौन कौन सी समस्याओं से राहत पाने के लिए डॉक्टरों द्वारा यह जो ड्रॉप है प्रिस्क्राइब की जाती है और इसका उपयोग करने के बाद में बच्चों में क्या क्या इसके फायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो यह जो ड्रॉप है स्पास्मोनिल ड्रॉप, इसमें अपन कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसके अंदर dicyclomine दिया गया है 10 मिलीग्राम के अंदर, साथ में इसके अंदर डाइमिथिकोन दिया गया है 14 मिलीग्राम के अंदर। अब अपन बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये कंटेंट क्या काम करते हैं। तो देखिए, यदि कोई छोटा बच्चा उसके पेट के अंदर बहुत ही ज़्यादा एसिडिटी की समस्याएं हो रही है तो उसको एसिडिटी को कंट्रोल करने का काम करता है। देखिए, जब bache ke pet के अंदर गैस की समस्याएं होती है तो उसका पेट बहुत ज़्यादा भारी होने लग जाता है, पेट फूलने जैसी उसको समस्याएं देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार की यदि बच्चे को समस्याएं होती है तब डॉक्टर इस ड्रॉप को प्रिस्क्राइब करते हैं। साथ में बच्चे के पेट के अंदर बहुत ज़्यादा दर्द होता लग जाता है तो बच्चे के किसी आंतों के अंदर समस्याओं के कारण बच्चे के पेट में जो दर्द होने लग जाता है, ऐंठन जैसी समस्याएं होने लग जाती है, तो पेट दर्द और ऐंठन से भी राहत पाने के लिए डॉक्टरों द्वारा यह जो ड्रॉप है प्रिस्क्राइब की जाती है। यह जो ड्रॉप है बच्चे की जो आंत होती है उसको आराम देने का काम करता है और उसके आंतों के अंदर जो एक्स्ट्रा गैसेज है उसको एब्जॉर्ब करने का यह जो ड्रॉप है काम करती है। तो यह जो ड्रॉप है, यदि कोई छोटा बच्चा उसके पेट में भयंकर गैस की समस्याएं हो रही है जिसके कारण उसको पेट में दर्द की समस्याएं देखने को मिल रही है या फिर उसका पेट फूलने जैसी उसको समस्याएं देखने को मिल रही है, तो बच्चे की एसिडिटी को तो कंट्रोल करता है, साथ में देखिए बच्चे के पेट के अंदर जो दर्द हो रहा है तो उस मांसपेशियों को आराम देने का काम करता है ताकि बच्चे को पेट में दर्द से राहत देखने को मिल सके। साथ में bache ke pet में ऐंठन जैसी समस्याएं हो रही है तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा यह जो ड्रॉप है प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यह जो ड्रॉप है इसका मुख्य उपयोग यदि कोई छोटा बच्चा उसके पेट में गैस की समस्याएं, एसिडिटी की समस्याएं तो या फिर उसके पेट में दर्द होने लग गया है तो पेट दर्द और गैस को कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर इस ड्रॉप को प्रिस्क्राइब करते हैं। साथ में यह जो स्पास्मोनिल ड्रॉप है यह इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के लक्षण को भी कंट्रोल करने में यह जो ड्रॉप है डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो यह जो ड्रॉप है नॉर्मली आपको हर मेडिकल स्टोर पर इसके ब्रांड नेम स्पास्मोनिल नाम से मिल जाती है। यदि यह आपको स्पास्मोनिल नाम से नहीं मिले तो आप इसके अंदर जो कंपोजिशन दिए गए हैं dicyclomine Dimethicone, इस नाम से नॉर्मली मेडिकल स्टोर से purchase कर सकते हैं। मेडिकल स्टोर वाला अन्य ब्रांड के आपको यह जो ड्रॉप दे देगा। अपन इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो प्राइस कुछ ज़्यादा नहीं है, तियालीस रुपये के आसपास इस ड्रॉप की प्राइस है, जिसके अंदर टेन एम एल की ड्रॉप आपको नॉर्मली मिल जाती है। यदि आप अन्य ब्रांड की और कोई दूसरी ड्रॉप का उपयोग करोगे जिसके अंदर dicyclomine Dimethicone दिया गया हो तो उसकी प्राइस में आपको कम या ज़्यादा देखने को मिल सकता है। रिजल्ट आपको बेहतरीन देने के काम करती है। जो शिशु होता है उसके पेट में गैस की समस्या को कंट्रोल कर, करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है और साथ में उसके पेट में जो दर्द हो रहा है उसको ठीक करने में मदद करती है। बात करें अपन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स के बारे में तो साइड इफेक्ट्स वैसे होते नहीं हैं, लेकिन कई कई बच्चों को साइड इफेक्ट्स का भी सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि नोजिया, वॉमिटिंग जैसी समस्याएं, नींद आने जैसी समस्याएं, डायरिया होने जैसी समस्याएं। तो वैसे साइड इफेक्ट होते नहीं हैं, लेकिन यदि इस तरह के कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिले तो आप इस ड्रॉप का उपयोग कराना बंद कर दें और अपने doctor की सलाह के अनुसार ही इस ड्रॉप का उपयोग करवाएं। तो मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है स्पास्मोनिल ड्रॉप के बारे में कि आखिरकार यह जो ड्रॉप है क्या काम करती है और किस किस प्रकार की समस्याओं से राहत देने में यह जो ड्रॉप है उपयोग में ली जाती है। तो पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।